Hare Krishna नमोम विष्णुपदाय गौर्पिस्टाय भूतले स्री मते भक्ति विदान्त मन्गोश्वामीती नामने जै श्री किष्णिन चेतन्यय प्रभुनित्यानंद स्री अध्वेट गदाध सिवासाधी गौरबक्ति विंगा Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare मैं डॉक्टर उमाकान शर्मा, फाउंडर डिरेक्टर, रेकी एंड एस्टो हीलिंग इंस्टेट्टूट द्वारका सेक्टर फोर नई दिली से, हम पिछले दस वर्चों से कई सेवाओं को जन्जमदाय तक पहुचा रहे हैं, आज मैं उन सभी सेवाओं की चर्चा की कारेपणाली और उनकी विष्टिक जानकारी के लिए आपसे बात करूँगा और यह पोसिस करूँगा कि आपको इंस्ट्टूट के सभी विष्यों के बारे में अवगत करा सुए हलंकि सभी प्रदान की जाने वाली सेवा हैं हमारी इंस्ट्टूट के लिए बहुत मैथपूर हैं किन्तो जन्समदाय की अपिक्षाओं का ध्यान रखते हुए मैं आज हमारे से रिलेटेड या जितनी भी सेवा हैं हमारी हीलिंग से रिलेटेड उन सबकी जानकारी में आपके साथ साधा करूँगा आज हमारा इंस्ट्टूट राही इस्पेशल साइंस और हॉलिस्टिक के सब्जेक्ट के विषय में ISO 9001-2015 से भी सर्टिफाइड हो चुका है हम इसके साथ साथ नेशनल इंटरनेशनल कई प्रकार की मेंबर्शिप हमें मिल चुकी है और आप उनकी विष्टिज जानकारी www.reki and astro.com पर भी जा करके देख सकते हैं इसके अलाबा हम बत करते हैं हमारी सर्विशिज के बारे में ये तो एक छोड़ा सा बसी अधा जो आपको दीया गया जो हमारी अ सेल's exercises हे रेकी एंडास्टरी इलिंग इंस्टूट के बारे में जिसको हम राही कहाते हैं तो राही के विषय के बारे में हम आपको बता रहे है कि राही कौन-Кौन सी सेवाएं दे रहे और इह उन्ही सेवाओं से स enmंदित जो uouses हम करा रहे है उनको मैं बारि-बारी से आपके सामने रखूंगा तो सबसे पहले टेजिशनल रेकी यह बताते हैं कि ट्रेजिशनल रेकी जो एक पारंपरिक रेकी है उसमें पांच लेवल होते हैं इसके अलावा करणा रेकी के दो लेवल होते हैं तो यह सभी लेवल हमारे हैं कराये जाते हैं और इन से संबंदित जितनी भी हीलिंग्स हैं चाहे वो डिस्टेंस हीलिंग है चाहे आपको वो सेवाएं होम विजिट के रूप में और डिस्टेंस रूप में दी जाती हैं डिस्टेंस रूप में हम मैप मंगा लेते हैं और मैप को देख करके हम उसकी गढ़ना कर पाते हैं तो उसमें बेसिक वास्तु कवर होता है एडवांस वास्तु कवर होता है साथ में एन अत्रैक्त मनी वास्तु, तो जैसे आम आने बताया कि वास्तु एडजियोपैथिक, तो जियोपैथिक स्ट्रैस भी काफी माएने रखता है हमारे वास्तु की घड़ना करने में, इसके अलावा astrology and numerology, herbs and astrology, आपका advanced NLP, master course, crystal healing master course और इसके अतरिक्त जो बाकी के वास्तु और NLP से related हैं, जो छोट-छोटी sessions हम positive parenting sessions, relationship sessions वो सभी भी हम इसमें कराते हैं, साथ में हम इसकी healing services भी provide करते हैं इसके अतरिक्त angel therapy, crystal ball gazing, dowging और dowging के साथ साथ advanced dowging जिसमें aura scanner भी सामिल है past life therapy, clinical hypnotherapy, DMIT, सबसे mathematical subject, DMIT यानि के fingerprint analysis यानि fingers को scan करने से हम उस बच्चे की strength, weakness, उसके brain की mapping कर सकते हैं और बच्चे को हम सही guidance दे सकते हैं उसके carrier से related के आने वाले समय में उसके लिए कौन सा carrier suit करेगा, कौन सा नहीं करेगा तो detailed इसमें पूरी report बनती है और इसके लिए galaxy team हमारे पास है इसके अलावा spices and astrology, herbs and astrology और astrology के जो बाकि advanced features हैं वो सब हमारे हां से provide किये जाते हैं और यह सारे जितने भी courses मैं आपको बता रहा हूँ यह सभी courses आपको जानकर खुशी होगी कि यह सभी courses world class certified हैं इसके notes, PDF notes, books, handwritten notes यह सभी आपको provide किये जाते हैं जिससे के आपको समय समय पर इसको पढ़ करके जानकारी मिल सके एक बात और बता दूँ आगे बढ़ने से पहले कि जितने भी courses हैं हमारे हां यह एक वर जब आपने कर लिया तो lifetime free of cost आपको कर सकते हैं repeat इसमें कहीं पे भी बार-बार कोई fees नहीं ली जाएगी क्योंकि आपको एक membership, student membership मिल जाती है और इस institute के मार्दे हम से वह सभी आप सभधाएं ले सकते हैं जो एक students के लिए हम लोगों ने plan की हुई हैं इसके अलावा पामिस्टी और पामिस्टी के अलावा positive parenting system जो रहले बता चुका हूँ acupressure, natural energy healing, sound healing, spiritual healing, spirit releasement therapy, reiki energized candle healing, vidya सक्तिपाथ, samradi सक्तिपाथ, madhram सक्तिपाथ और सुभम सक्तिपाथ और brain magic के बारे में हम पहले बात कर चुके हैं तो हमारे यहां जो DMIT की service दी जा रही है वो brain magic banner के अंदर दी जा रही है क्योंकि हम यह मानते हैं कि जब आप fingerprint analysis कराते हैं तो एक magic की तरह, brain magic की तरह काम करता है एक बच्चे के साथ और एक बड़े के साथ इसमें कोई age limit नहीं है आप starting से लेकर कि किसी भी उम्र तक आप इसको analysis करा सकते हैं detailed report आपको मिलती है और आपको, आपके satisfaction के लिए हम लोग काम कर रहे हैं तो आप इन services को जरूर avail करें और अब हम बात करते हैं कि institute और किस तरह की achievements के साथ काम कर रहा है यह तो मैंने आपको करीब 50 modalities के बारे में बताया यानि कि हमारा institute कम से कम 50 प्रकार की सेवा है और 50 प्रकार से अधिक प्रकार के courses कराता है और इन 50 प्रकार के courses जो है इनमें जितने भी certificates हैं वो सब आपको provide किये जाते हैं तो इन सभी courses के अलावा हम gems, crystals, रुद्राक्ष, healing candles, healing instruments, और ice scanners वगरा की भी सेवा दे रहे हैं अभी मैं आपको बताऊं कि पिछले 10 वर्सों में हम लोगों ने लगबग 2500 से अधिक patients को हम क्योर कर चुके हैं 2500 से अधिक और पूरी सफलता पूरवग कुछ patients क्योर नहीं हो पाए क्योंकि बहुत पुराने cases थे वो और इसमें बिल्कुल भी accept करने में हमें कोई problem नहीं है कि वो पुराने case होने की वज़े से और belief system थोड़ा सा weak था patients का तो वो रेकी को इतना सहज रूप में नहीं ले पाए और वो कुछ patients ऐसे थे जो 18 patients जो ठीक नहीं हो पाए लेकिन हाँ 25 से अधिक हमने patients को ठीक किया है तो वो हमारी लिए माइने जादा रखता है और हालंकि जो patient ठीक नहीं हो पाए उन पे भी हम थोड़ा research कर रहे हैं और जल्दी ही हम उसके बारे में निकालेंगे कि ऐसा क्या reason था कि वो ठीक नहीं जो trainees हैं अपने field में सेवाएं दे रहे हैं और वो भी success हैं काफी तो अब हम बात करते हैं हमारी working team के बारे में आपको जान करके एक उसी होगी कि हमारी team में लगबर 10 से 15 लोग काम करते हैं कुछ लोग part time है और कुछ लोग full time है इसमें रेकी grand master सामिल है जो आपको website पर भी उनकी जानकारी मिल जाएगी DMIT counselors, brain mapping counselors जो especially teaching modalities avail कराते हैं students को के एक पर हमें पता लग गया के एक students की strength और weakness यह है या एक ग्यक्ति की strength और weakness यह है उसके carrier में यह सब चीज में प्लाइन होनी है तो उसके according brain map किया जाता है कि brain mapping के लिए हम कौन-कौन सी activities उनको पूरी annual basis पे क्या-क्या करा सकते हैं तो उसके लिए एक अलग team काम करती है इसके अधिरिक्ट हमारे पास astrologers की चाहे वो बेदिक हो या वो हमारे अपने सास्तों से related कोई चीज पर अध्यान कर रहे हो उसकी एक team अलग है और इसके अलाबा कर्म-कांट से related भी हमारे पास एक team है अगर माली जे कहीं हवा नित्यादी कराना है या कोई पूजा पार्ट कराना है नभ ग्रह से related कुछ अधर भी उसके साथ है पास्त लाइफ अपनो थेरेपेस्ट भी हमारे साथ काम कर रहे हैं और रुद्राक्स और जैंस क्रिस्टल्स वगरा की एक्सपर्ट्स हैं जो हमें बताते हैं कि किस तरह की क्वालिटी के क्रिस्टल्स कैसे काम करते हैं तो वह पूरी team overall 10-15 लोगों क भी है जो हमारे इस्ट्टूट के साथ associate होकर की काम कर रही है अब हम ये बात करते हैं कि अलग विसे पर हम कैसे services दे रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ कि जो सेवाएं हम दे रहे हैं उसमें अलग विसे पर हम कैसे काम करते हैं हम बात करते हैं कि रेकी के बारे में तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि जितनी भी जानकारी मैं दे रहा हूँ यह सिर्फ एक इंट्रोडक्शन और आपको यह बताने के लिए है कि इंस्टिटूट किस तरह से काम करता है परदर आप जब इंस्टिट्ट के और भी subject के बारे मैं जानना चाहेंगे या और sofa के बारे में जानन चाहेंगे तो मैं चाहूंगँ कि आप एक बार सब्सक्राइब करें चैनल से पहले और बैल Sब्सक्राइब जब आइक निदे हैं ताकि आपको समय सहेंए पर जो वीडियो कुछ काम कर रहा है और इनके पास एक टीम है हम लोग दौर का सेक्टर फोर में सिच्टेटेड हैं यहां पर इसकी सेवाइं दे रहे हैं तो हमारा अपना यह अनुभब रहा है कि जितना ज्यादा हमारा कस्तमर सैटिस्टेक्शन होगा हमारा इस तरह की सेवाइं हैं वो और को मैं बताओ रेकी में दो वर्ड्स हैं रे और की रे का अर्थ है यूनिवर्सल और की का अर्थ है एनर्जी यानि कि यूनिवर्सल एनर्जी जपानी सब्द होने की वैसे यूनिवर्सल एनर्जी को रेकी कहा गया हलंकि यह रेकी का जो चलन है हमारे अपने सासरों में वे दिसकवरी हुआ तो इसलिए जापानी वर्डिस में ज़्यादा इस्तिमाल किया गया तो जीवन की जो सरव्यापी जीवन सकती है जो गुरु परंपरा की धारा में अनेक वर्सों से जन सामाने के वेकल्फिक चिकत्सों के रूप में उपलद्ध है रेकी सीखने के बाद आप अपने और दूसरों के सभी सारगरिक मांसिक भावनात्मक रोगों का इलाज बिना दवाई के कर सकते हैं रेकी द्वारा हमने कई ऐसे रोगों का इलाज भी किया है जो टेस्ट में नहीं आते थे या जो मेडिशन से ठीक नहीं होते थे और बाद में जब रेकी की गई तो तो ठीक आते हैं लेकिन उनका जो बीमारी है वो पता नहीं चलता जैसे माली जे आपको कोई प्रॉलम है और आपने मेडिकल टेस्ट कराया तो मेडिकल टेस्ट थीक आ गया फिर भीमारी का पता क्यों नहीं चला तो ऐसे रोगों पे भी रेकी बहुत ज़्यादा असरदायक रहती है क्योंकि रेकी क्या करती है हमारे बॉडी की जो वाइटल फोर्स एनर्जी है उसको एनेंस कर देती है और जाहिर सी बात है कि जब आप किसी पर्टिकुलर किसी अंग में कोई एनर्जी वीक हो जाएगी तो क्या होगा उस अंग को धिर धिरे कोई रोग पकड़ ले है और ठीक होने की स्थिति में आता चला जाता है अब मैं आपको बताता हूं कि रेकी के द्वारा बुखार जुखाम ब्लड प्रेशर सुगर पेंशन डेप्रेशन नर्वसनेस थाइरॉइड सभी प्रकार के दर्द गुस्सा भै उदासी बुरी आदतें कमजोरी पानती पारबारिकल है खराब संबंद इसके अलावा मेमरी इशू इत्यादी शफलता पूर्वर ठीक किये जा सकते हैं मैंने जैसे आपको बताया 2000 से वी उपर पेशेंट को हम क्योर कर चुके हैं उनमें बहुत से पेशेंट ऐसे भी थे जो जिनको पैरलेसिस था हर्ट के इशूस थे और जिनको एस्टन डले हुए थे कैंसर था और भी अलग अलग तरह के जॉइंट पैन थे तो रेकी से यह सारी चीज़ें हमने जॉइंट पेन और जितने भी तरह के दर्द होते हैं यह सब हमने क्योर किये हैं अपने 10 साल के अनुभव के आधार पर मैं बता र लेकिन एक हिंदुस्तानी विद्या होने के नादे यह विद्या हमारे लिए बहुत ही कारगर साबित हुई है पिछले को समय में और रेकी द्वारा शरीर के अंदर सारे रेक संतुलन भी किया जा सकता है तो दोस्तों इसलिए सब जानकारी दे रहा हूं कि कुछ लोगों को पैरेकी के बारे में इतनी जानकारी ना पता हो तो हो सकता है कि मेरा वीडियो उनके काम आजाए और रोग के मूल असर मूल कारण पर इसका असर होता है हमारी जागरती बढ़ती है चेतना का विकास होता है और जितनी भी उपचार शक्ती है हमारी बॉड़ी की तो उसकी ज आप हमारी भावनाओं से संबंदित, हमारे बंधन, उससे हम सब मुक्त हो जाते हैं, तो जैसे मैंने एक वर्ड इस्तेमाल की है, सेल फीलिंग पावर, सेल फीलिंग पावर मैं आपको बताऊं कि आप कोई भी मेडिसन्स ले रहे हैं, चाहे वो होवोपेतिक है, चाहे ऐलोप करा रहे हो, या कोई भी विधा से आप ट्रीटमेंट करा रहे हो, जब तक आपके अंदर सेल फीलिंग पावर एक्टिवेट रहेगा, आपकी बॉड़ी के अंदर सेल फीलिंग पावर का प्लेटफॉर्म एक्टिवेट रहेगा, तब तक वो सभी विधाय काम करती रहेंग तो कई बर क्या होता है:" वो सैलफ फिलिंग पॉवर ही डیमेज हो जाता है रीकी हमने नियक हम ने लख लेती है और को आपको सभी तरह की दवाईया सूट करने लग जाती है अचा यह मैं किस आधार पर बात कर रहा हूँ, यह इस आधार पर बात कर रहा हूँ, क्योंकि जब हमारे हाँ पेशेंट आए, तो कुछ पेशेंट्स की यह कंप्लेंट थी कि हम दवाईयां तो बहुत लेते हैं, लेकिन वो आराम नहीं पहुंचाती हैं, अब आप यह देख उनको ट्रीटमेंट सूट करने लग गया, उनको दवाईय सूट करने लगी और वो जल्दी क्यों और हो गए, जहां पर डॉक्टर ने कहा था आठ मीने लगेंगे, दस मीने लगेंगे, वो जल्दी ठीक हो गए, अब रेकी से सम्मंदित जो दूसरे तरह के वीडियोज हैं हमारे चैनल पर उपलब्ध हैं, रेकी एंड एस्टो हीलिंग इंस्टूट के नाम से जब आप सर्च करेंगे यूट्यूबर, तो आपको रेकी से रिलेटेड और बाकी और वी जैसे किस्टल बॉल गेजिंग है, मिस्टिक साइंस से रिलेटेड और वी जो चीज़ें हैं, वो सब आपको मेरे कई तरह के वीडियोज वहां पर बेलेगे다면 और डे टेल के लिए आप आपको भी संपरक्ट कर सकते हैं वह पे उनको वॉच कर सकते हैं, लेकिन हां यह हैं कि आप इनको सब्स्राइब क्योंकि आप सब्सक्राइब करने से बैल का आइकन दबाने से क्या होगा कि आपको अप्टेटिट वीडियो मिलते रहेंगे क्योंकि आने वाले वीडियो और महत्पूर होंगे तो जो भी वीडियो से आप जरूर सच करके देखें और बस आप ये बिलकुल ध्यान रखें कि जो रेकी के अंदरगत हम सिखा रहे हैं उनको थोड़ा सा और में बताना चामगा कि हम इसमें आत्मसाधना आभा मंदल की साइंस चक्रा विज्ञान दूर उपचार विधी किस्टल हीलिंग इसके अलावा परामानसिक शक्तियों की विज्ञान इसपर्थ सिकित्षा सुरक तो साइकिक सर्जिरी के बारे में अभी बताऊंगा जब मैं अपनी थोड़ी बात कम्प्लीट कर लेता हूँ इसके अलावा साइकिक अटेक क्या होता है इसके बारे में बताऊंगा आपको और और भी कई तरह की चीजें हैं जैसे मनों कामना पूर्ण करना रॉंग फूड कॉमिनेशन इन सब के बारे में मैं इसतार से बात करूँगा रेकी मास्टर लेवल पे और ग्रांड मास्टर लेवल पे जब आप आते हैं तो आपको जो हीलिंग सेंटर है जो आप अपना हीलिंग सेंटर उपन कर सकते हैं उसके जरी भी आप सेवाएं दे सकते हैं क्योंकि आपको एक certified grand master बन जाते हैं क्योंकि आपको एक certificate की दिया जाता है जिसके माध्यम से आप अपना center open करके सेवाइं दे सकते हैं समाज को रेकी बैग्यानिक और ब्यभारिक प्रियोगात्मक रूप से काफी सफल और वेकल्पिक चिकत्सा पदिती के रूप में उभर की आई है पिछले कुछ समय में तो जिससे न केबल हम स्वस्त रह पाते हैं बलके अन्य जन समधाय को भी हम इसका लाभ पहुचा पाते हैं तो दोस्तो रेकी उपचार से पहले मैं आपको बता दूँ कि हमें सबसे पहले तो यह तैय करना होगा कि हमें अपनी और दूसरों की सेवा करनी हैं क्योंकि जब आप यह तै yapt应 कर लेते हैं, कि हमें अपनी और दुसर цен की सेवा करनी हैं, तब आपको एडिस्टियन ले पाते हैं। अब मैं बात कर रहा हूं, कि मैंने कह था तब इचमिन अभी, कि Saically Success strategy के आटेक के बारे में हम रेकी में सिखाते हैं। इस्पेशली क्या हो रहा है आजकल के बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी हमारे हस्पास, हमारे औरा में, हमारे चक्राज में स्थापित हो जाती हैं, किसी ने किसी कारण से, कई प्रकार के कारण उसके हो सकते हैं, तो psychic attack जो है, एक tantric attack के रूप में भी उसको देखा जाता है, एक नजर टॉने टोटके के रूप में भी उसको देखा जाता है, या ऐसी शक्तियों के रूप में देखा जाता है, जिनसे हमारा कभी भी वास्ता नहीं रहा, तो रे की एक ऐसी विद्या है, जिससे हम इन नकारा आप पहुंचा सकते हैं। अब हम बात करते हैं आपके psychic surgery के बारे में। जैसे कि मैंने बताया कि psychic surgery क्ष़ जाएक कि इनका retina is weak है। हमारे पास काफी experience है इस बात के और आप यूट्यूब पे जाकर के देख सकते हैं experience के पारे में तो एक बच्चा था जो premature baby पैदा हुआ आठ महीने का और डॉक्टर्स ने कह दिया के जी इनका रेटिना कम से कम दो साल में जाके डबल अप होगा तो उन्होंने कुछ medicines और कुछ ऐसी चीजें लिखी तो पेरेंट्स काफी परेशान हो गए चुकि उनकी मदर जो pregnant थी जिस वक्त बच्चा पैदा नहीं हुआ था तो उनकी मदर का भी मेरे से treatment चला healing चली तो cancer का past history था तो इसलिए वो healing उन्होंने पूरा time कर आई तो बच्च हमने psychic surgery भी की और आप यकीन नहीं मानेंगे हमने दो महीने में उस बच्चे को cure कर दिया खुद डॉक्टर भी हैरान थे के ऐसा कैसे संबब है इसके अलावा हमने जो गुटने पूरी तरह से damage हो चुके थे उन गुटनों को हमने repair किया इस psychic surgery के माध्यम से बुजर्ग लेड surgery नहीं कराए गई और सिर्फ रेकी से वो क्यार हो गई इसके अलावा बहुत सारी चीजें हमने ऐसी ऐसी ठीक की जो खुद patients हमारे लिए gratitude रखते हैं और patients हमें feedback ही बहुत अच्छे दिये उन्होंने reviews भी किया कि आपने बहुत अच्छे सेवाएं दी तो मैं आपसे सिर्फ इसलिए यह सब बातें share कर रहा हूं कि हो सकता है कि आप बीरित हो किसी चीज से या हो सकता है कि आपके neighbor spirit हो आपके relative spirit हो अगर आपको रेकी के बारे में जानकारी नहीं है तो आप जरूर उनके साथ share करें इस जानकारी को और YouTube पे अधर्स वीडियो को भी जरूर देखें ब अब हम बात करते हैं कि रेकी उपचार से पहले जब कोई व्यक्ति हमारे पास आता है तो हम कैसे जान पाते हैं कि उसका औरा वीख है उसके चक्राज वीख हैं तो हमारे पास कुछ इंस्ट्रूमेंट हैं जिनका orientation मैं आपके सामने अभी दूँगा तो सबसे पहले हम बात क प्रैक्टिस होता है और प्रैक्टिस करते करते यह फिर हमारी कमांड को लेने लग जाती है जैसे मैंने कहा कि मेरा यस किदर है जैसे मैं इसे बात करूं कि मेरा यस बताएं मेरा यस किदर है तो मेरा यस यानि कि open होके बताएगा कि मेरा यस open है ठीक है अगर मैं बात करूं अमें से बात करूं कि मेरा जो No का अंसर किदर आएगा, तो यह मेरे का बताएंगे कि मेरा No का आंसर जो है Left में है, तो इस तरह से हमें पहले से हम इसकी Practice कर पाते हैं, हमारा कोई Control नहीं होता, यहाँ पर एक्नम होकला है यह, तो केवल आपकी यह एनरजी होती है, क्योंकि एन उतना खुल रहा है तो यह लिए आपके और पर और अगे काम कम खरेपे शोज है है energy का उसको हम अब हम अंडल बोल रहे हैं उसको हम औरा बोल रहे हैं अगर आपका औरा डेमेज्ड है इसका मतलब है कि आपके चक्राज भी दिरी डिस्टरफ होना सुरू हो जाएंगे अब हम चक्राज को कैसे चेक करते हैं सेवन चक्राज को चेक करने का माध्यम है यह spring rod जिसको हम चक्रा scanner कह रहे हैं इसमें जिसके सामने हम रखेंगे उसके आधार पर यह भूम करते बताएगा अगर यह राइट भूम रहा है तो राइट भूमने का मतलब है कि यह चक्रा वीक है और यदि यह लेफ्ट भूम रहा तो यह चक्रा इसका मतलब stressful है, negative है, overused है तो इस आधार पर हम इस चक्रा scanner से बता पाते हैं कि चक्रा के उपर हमें कितनी healing करनी है और वो कितने दिन में patient ठीक होगा अब हम बात करते हैं, advanced aura scanner के बारे में, अब तक हमने बात की चक्रा scanner और L-Rod के बारे में अब हम बात करेंगे advanced aura scanner या वास्तु स्केनर, क्या है वास्तु स्केनर या aura scanner? यह भी L-Rod की तरह काम करता है, लेकिन like, attract like के बेस्ट पर काम करता है और इसमें हम samples लगाते हैं, यहाँ यहाँ पर आपका power का दिया हुआ है, power को ion करते हैं, जिससे इसकी energy activate हो जाती है अब हम इसमें अलग-लग sample लगा करके इसको प्रयोप करते हैं सेम्पल अगर देखे हैं, हम किसी की positive energy के बारे में जानना चाहते हैं, कि positive energy कितनी है उस particular person की या उस particular जगह की तो हम यहाँ पर positive sample लगाते हैं, और sample लगाने के बाद हम इससे प्रातना करते हैं कि हमें उस स्थान की या उस व्यक्ति की positive energy के बारे में बताएं तो मैं इस स्थान पर बैटा हूं और मैं सिर्फ रातना करता हूं कि मुझे इस स्थान की positive energy के बारे में बताएं तो और आइस scanner हमें घूम करके हमें positive energy के बारे में बताएगा 115 परसेंट इस एरिया की इस जगह की positive energy है इसी तरह से अगर हम बात करें कि इस इस्थान की कॉस्मिक एनर्जी कितनी है तो कॉस्मिक एनर्जी के बारे में हम बात करते हैं और हम प्रात्ना करते हैं कि हमें इस एरिया की कॉस्मिक एनर्जी बताएं एक सो पांच परसेंट इस एरिया की कॉस्मेक एनरजी है इसी प्रकार इसमें 100 से अधिक सेंपल्स होते हैं और उन सेंपल्स में आपके औरा स्कैनिंग का आपके ग्लोबल एनरजी का आपके IR एनरजी, नेगेटिव एनरजी, ब्लैक मैजिक, इस्पिट्स एनरजी, यूवी एनरजी, डैड एनरजी और जियोपैथिक एनरजी इसके अलावा आपके कौन से कलर आपको सूट करते हैं, कौन से कलर आपको सूट नहीं करते हैं आपके कौन से चक्राज वीक हैं, कौन से चक्राज वीक नहीं हैं कितने वीक हैं, परसेंटेज क्या हैं, यह सब हम इस औरा स्केनर से जान सकते हैं दूसरी बात कि हमारे कौन से गरे हमें ज्यादा प्रभाब डाल रहे हैं, कौन से गरे हमें ज्यादा नुकसान दे रहे हैं, कौन से गरे हमारे बहुत अच्छे हैं, हमारी कौन सी दिसाएं वीक हैं, कौन सी दिसाओं में कितनी एनरजी है, उसकी परसेंडेज क्या है, वो सब हम इस aurai scanner से पता कर सकते हैं एक वर जब हमें पता लग जाता है कि कौन सा area या कौन सी direction हमारी week है तो हम उसको energy से balance कर सकते हैं अगर उसकी कम energy है तो उसकी energy को enhance कर सकते हैं ऐसे बहुत सारे instrument हमारे पास already available हैं तो जैसे energy enhancer है हम पता लग जाए हमारे पास balance है उससे हम क्या करते है enneờ इसको balance कर सकते हैं ऐसे बहुत तारे ट्रामेट्स और ऐसे इंस्टॉमेंट्स और ऐसे आईटमस आते हैं जो हमारे पास अबलेबल होते हैं जिससे के हम उन दिशावगों को मैनेज्ड न किर सकते हैं चाये वो डोर प्रोटेक्शन हो, चाये वो जियो पेथिक रोट्स हो यंतराज हों, एरोज हों, या अलग लगता रहे के ऐल शेप में बैलेंसर हों, सेपरेटर हों, शिफ्टर हों, एनरजी को इवन सिफ्ट भी कर सकते हैं, अगर माली जे, नॉर्थ ईस्ट हमारी किचेन है, उसको साउथ इस्ट होना चाहिए, तो हम नॉर्थ इस्ट की एनरजी को साउथ इस में शिफ्ट कर सकते हैं उसको नौट इस की किचिन को फिरा में तोड़ने की ज़रुत नहीं है यानि कि बिना तोड़ फोड के भी आप इस स्कैनर से ये पता लगा के कौनसी एनर्जी डिस्टरब है तो बिना तोड़ फोड के भी हमारे पास ऐसे इलाज हैं जि बहुत सारे वास्तु को भी मिंटेन कर पाते हैं इसके अलावा आपको कौन सा रत्न सूट करता है कौन सा रत्न सूट नहीं करता या कौन से चक्राज आपकी डिस्टरब है तो कौन से चक्रा की आपकी हीलिंग होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए जो तिसमें जो भी और भ इध्या को सीख पाते हैं और इसका implementation कर पाते हैं और प्रभापसाली इसलिए है क्योंकि ये energy based है energy के उपर काम करती है और energy के लिए काम करती है तो कई वर आपने देखा होगा कि बहुत सारी बहुत सारे ऐसे issues आते हैं हमारी life में कि हमें यही पता चलता है कि हमें यह problem क्यों हो लेकिन और इसकेनर से जब हम सेंपल लगा करके जानने कोसिस करते हैं तो हमें तुरंट पता चल जाता है 15 मिनट हमें पता लग जाएगा कि यह problem है तो और इसकेनर का course मैं जल्दी ही भी next month में start करने वाला हूं और तब आप इस course को join कर सकते हैं इसमें हम basic वास्तू को भी ल कि और इसकेनर के मादियम से जब आपको पता चल जाए कि आपको यह problem है तो कैसे उसका समरहान करेंगे कुछ-कुछ हिस्तों को मैं touch करूंगा क्योंकि हर चीज के लिमिट होती है और एक ही session में वो सारी check cover नहीं हो पाती है तो यहां पर मैं आपको बात करूंगा आज वास् लिक्ट्री होते हैं कौन सी दिसा में और कौन से colors हमारे ज्यादा suitable होते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे suitable colors की के कौन-कौन सी दिसा में कौन-कौन से color ज्यादा suitable होते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं North की North में हमेशा जिहान रखें blue color होना चीए North में हमेशा blue color होना चीए ठीक है अब नौर्थ एस्ट तो नौर्थ एस्ट में भी ब्लू कलर होगा है इस्सी तर ऐसे जब हम ईस्ट की बात करेंगे तो इस्ट में ग्रीन लाइट ओरेंज रेड्ड औ पीस कलर ज्यार तर लोगों की डिमांड होती है पीस polar तो हम कहसकते हैं उनको कि आप East में इच कलर को कराएं दोस्तो इस online देखना क्योंकि मैं बहुत 수ारी जानकारी ऐसी देने वाला हूं वास्तु की जो आप लिए बहुत काम आने वाली है आपके चाए herd के लिए हो चाए wealth के लिए हो या आपके सुख संपन्न ताके लिए हो तो यह जो है overall cover करेगा यह वीडियो तो आप जरूर लास तक देखना और अंत में जब आपको यह पसंद आएगी तो आप comment करना ना भूलें अब मैं बात करता हूँ South East South East में जो color है वो red, deep red और pink होना चाहिए South East में दोस्तो South में red color चलेगा South West में yellow and brown color चलेगा इसके अलाबा West में white, black and gray color चलेगा North West में white transparent और silverish gray आपका use होगा North West में Center कई बार कुछ लोग कूछते हैं कि Center में हम कौन सा color करना चीज़? Center में yellow color किया जा सकता है और mixed color किया जा सकता है तो ये बात मैंने आपको बताई ऐसे colors की जो अलग-लग direction में उनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं उनकी energy को balance करने के लिए उनकी energy को संतुलित करने के लिए अब बात करते हैं कि कौन से color नहीं होने चाहिए, कौन से color contradictory होते हैं इन color से जरूर बचना चाहिए अन्यथा अर्थ का अनर्थ होने में देर नहीं लगती है और आपकी दिशा पूरी तरह से खराब हो जाती है और आपके घरों में उसका दोस आने लग जाता है और आपके घरों में बहुत सारी जरूर हो जाती है तो हम बात करेंगे नौर्थ इस्ट की तो दोस्तों नौर्थ इस्ट में आपको ध्यान रखना है यलो कलर यलो कलर नहीं होना चाहिए साथ में और उन चीज़ों को भी बता दूगा कि कौन सी नहीं होनी चाहिए क्योंकि उसकी एनरजी भी खराब करता है तो नौर्थ इस्ट क्या है हमारा वहाँ पर ट्वालेट नहीं होना चाहिए नौर्थ इस्ट ट्वालेट नहीं होना चाहिए ठीक है ना और इसके अलावा यलो कलर नहीं होना चाहिए रैड नहीं होना चाहिए या कोई तिकोनी शेप नहीं होनी चाहिए वहाँ पर नौट इस्ट में साउथ इस्ट में वाटर नहीं होना चाहिए अर्थ नहीं होना चाहिए ब्लू कलर नहीं होना चाहिए यलो कलर नहीं होना चाहिए टाइलेट नहीं होने चाहिए इवन वाथरूम भी नहीं होना चाहिए इसके अत्रिक साउधवेस्ट की हम बात करते हैं साउध वैस्ट में वाटर यानि ब्लू क्लर नहीं होना चाहिए ग्रीन यानि एर नहीं होनी चाहिए एर मतलए green ग्रीन कलर नहीं होना चेह waterfall का कुछ ऐसा image या ऐसा कुछ नहीं होना चेह और toilet नहीं होनी चेह kitchen नहीं होनी चेह क्योंकि वो fire को indicate करती है इसके अलावा baby shape नहीं होनी चेह छोटे पौदे नहीं होनी चेह bathroom नहीं होने चेह चाहिए यह नहीं होने चीज़ें आपको बताई हैं नौर्थ वेस्ट में मैटल की चीज नहीं होनी चीज़ें कोई बहारी आइटम नहीं होना चीज़ें जैसे सिलेंडर इत्यादी आयरन इत्यादी लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी बताऊँगा मैं आपको जैसे आपको benefit कर रहा हूं वेस्ट में तेजोरी रखनी चाहिए नौर्थ और नौर्थ इस्ट फेसिंग करके साउथ में रेड फ्लेग दिकोना धंडा लगा सकते हैं ताकि उससे आपका वो एरिया मजबूत हो जाए उसकी एनर्जी इनहेंस हो जाए और एक चीज़ आपको बताके चलू बेखा लाए है वहां पराप और लगाने से पायदा होता है है क्या मात्रां होनी चाहिए किस तरीके से लगानी चाहिए अब आपस्ट ञीत दिया कर सकते हैं इसके बारे में आप परस्नली हमें और कर मैं आपको नंबर बता रहा हूं आप नोट कर लिए 9582539246 फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं 9582539246 तो दोस्तों इस नंबर पर आप डारेक्ट कॉल करके और वास्तु के रिगार्डिंग या जो भी आपके प्रिश्ण है वो आप जानकारी ले सकते हैं हमारी एक वेबसाइट है उसको भी आप विजिट कर सकते हैं www.rekiandastro.com यहां भी विजिट करके आप बाकी की जानकारियां ले सकते हैं अब हम बात करते हैं कुछ प्रिशशन आईसे होते हैं वास्तु के रिगार्डिंग या औरा के रिगार्डिंग या चक्रा के रिगार्डिंग जिनका solution बहुत जल्दी से नहीं मिलता लेकिन वासु एक ऐसा विशह है जहां पर आप एक चीज को balance करते हैं तो बाकी की भी 80 चीजे balance होना शुरू होती है थोड़ा समय लगता है 15 दिन लग सकते हैं महीना लग सकता है वेट का रखना चाहिए कोई कहता है साउथ में रखना चाहिए कोई कहता है कहीं कोई कहता है कहीं तो मैं आपको बिल्कुल सास्तरों बता देता हूं कि वेट के लिए जो दिसाएं हैं सबसे पहली दिसा होती है वैस्ट वैस्ट के अंदर आप जितना वेट रख सकते हैं उतन weight रखने की, वो वेस्ट होती है, दूसरा, light weight का रखना चाहिए, तो light weight में हम east, north और north east को count करते हैं, हाला कि North East में weight ना हो तो अच्छा है पर फिर भी अगर light weight होगा तो चल जाएगा तो East, North, North East ठीक है दोस्तों अब जो main बात है जहां पर हम वास्तू को कहते हैं कि यहां से start होता है वो होता है gate हमारा gate पर तो कोई issue नहीं है तो कई बार क्या होता है उसकी जब हम aura scanner से देखते है एनर्जी तो क्या होता है उसकी एनर्जी काफी वीक आती है gate की उसके कई सारे region हो सकते हैं वो हो सकता है पर्टिकॉर उस दिसा में gate ना हो जहां पर होना चाहिए तो वहां पर हम energy का protection लगा करके सकती चक्र लगा करके उसको एनर्जी को balance कर सकते हैं वो डिपेंड करेगा कि कि इतनी एनर्जी उसकी वीक आ रही है और I scanner के थूप या उसमें परामेट लगा करके एनर्जी एन्हेंस कर सकते हैं, तो उसमें बहुत सारे हमारे पास उपाय होते हैं, लेकिन एक गेट का एक दोस होता है, जिसमें हम द्वारभेद नाम से बोलते हैं, कि द्वारभेद हो गया, तो उसका मतलब है कि अगर मालीजी आपके गेट क सामने अगर कोई गेट आ गया तो आपकाına वास्तु दूस से भीडिती हो जाएगा यह ध्यां रखना को दूसरा गेट के सामने व्यादि किसी का पेटर आ गया सड़क का पिलर किसी मकान का पिलर कोई भी पिलर कि Аपने ही मकान का कोई पिलर तब भी वो द्वार्भेत कहलाएगा, उसका उपाय होना बहुत जरूरी है number 3, किसी दूसरे मकान का कौना आपके गेट के सामने अगर आ जाता है तो भी वो द्वार्भेत कहलाता है बाकि मैंने द्वारभेत के उपर और वास्तु के अलगलग सब्जेक्ट के उपर और भी बहुत सारी वीडियो यूटूब पर पोस्ट की हुई है तो आप यूटूब चैनल भी सर्च कर सकते हैं रेकी एंसको हीलिंग इस्टूट के नाम से तो वहां पर भी आपको वास्तु पाइया है क्योंकि वह एनर्जी एलिमेंट के अकॉर्डिंग अपना काम करती है तो मैंने आपको कुछ दिर पहले ही बताया था कि नौर्थीस्त वाटर की दिशा है साउट हेस्ट वेस्ट अर्थ की दिशा है और नौर्थएस्ट एयर की दिशा है तो ऐसी स्तिती में अग निकलर अलिमेंट जिस दिशा के हैं, अगर कोई दूसरे अलिमेंट का वहाँ पर समान रख जाएगा, या वहाँ पर कोई और एनर्जी रख दी जाएगी, तो क्या होगा? वो energy disturb हो जाएगी, जैसे नॉर्थ इस्ट वाटर की दिशा है, अब वाटर क्या करता है, फाइर को भुजाता है, है ना, तो अगर वहाँ नॉर्थ इस्ट में, अगर आपकी किचिन बन जाए, किचिन क्या है, फाइर, तो क्या होगा, आपकी किचिन से उस नॉर्थ इस्ट का क्या हो जाएगा वासिदोस हो जाएगा तो कहा होनी चाहिए फायर है तो फायर मतलब किचिन है ना तो किचिन कहा होनी चाहिए साउथ इस्ट किसकी दिशा हो गई फायर की तो साउथ इस्ट में वो फायर की दिशा होने की वज़े से आपकी किजिन साउथ इस्ट में होनी चाहिए, ऐसी नॉर्थ इस्ट में वाटर की जब हमने बात किये, तो वाटर से रिलेटिड आइटम वहाँ पर नॉर्थ इस्ट में होना चाहिए, साउथ वेस्ट में अगर हमने अर्थ की बात किये, तो पिर्थी से रिलेटिड वहाँ बात होनी चाहिए नॉर्थ वेस्ट में अगर एयर की बात किये तो नॉर्थ वेस्ट में इयर से related instrument होना चाहिए विए अब ऐसी इस्तिती में मैं आपको यह बता दू कि जब हम बात करते हैं elements की तो elements को follow करना बहुत बहुत जरूरी है और experts का होना बहुत जिरूरी है कई बार आपके कुछ उपाय करने की वज़े से हो सकता है कि एक इंच दो इंच का कुछ न कुछ दिसा आपका परवर्तन हो जाए सिर्फ चार दिसाएं या आठ दिसाओं से बात नहीं बनती है सोले जोन्स को भी आपको ध्यान में रखना पड़ता है आपको अलग लग तरह के गेट जो होते हैं उनका भी ध्यान रखना पड़ता है तो उन सारी चीजों को जब हम मिला करके ओवरॉल देखते हैं उसको हम बोलते हैं वास्तू ग्यान तो थोड़ी बहुत चीजों के कर बहुत जरूरी है कि आप एनर्जी को बेलेंस करके चलें अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे टिप्स की जिससे आप अपने घर में कुछ-कुछ वास्तू को खीक कर सकते हैं और कहीं पर कोई दिक्कत परिशानी आए तो आप डिरेक्ट हमें कॉल करके संपर कर सकते हैं अब म इसके पारे में मैंने बताया कि आप इस्ट नॉर्थ नॉर्थ इस्ट की फेसिंग में रख सकते हैं और उसकी जो प्लेसिंग होगी वो मैंने आपको पहले बताई थी कि बेस्ट में आप रख सकते हैं और नॉर्थ और नॉर्थ इस्ट उसकी फेसिंग कर सकते हैं इसके अल आप नौर्थ-ीस्ट, नौर्थ-नौर्थ-वेस्ट में कर सकते हैं, वर्किंग फेस्ट जो भी उसका होगा, उसका नौर्थ-ीस्ट, नौर्थ-नौर्थ-वेस्ट में जब आप रखेंगे तो उसके अपोजित में उसका फेस हो जाएगा, अब हम बात करेंगे आपके मास्टर सीडियां इसी मास्चयर वेड्रूह मास्चर वेड्रूम की आंसिए स्कूद होती 1971 साओं सेहीं अजिया इसी प्रकार आपकी सिडियांánt on the best रहती हैं वह साउथ वेश्ट और साओं में और वेश्ट में चलाइक सुद्ध साओं का भीनि गुमने एक अच्छे एक्सपर्ट के द्वारा आप उसको करा सकते हैं एक इसी तरह से केचिन आपके मैंने पताए ह्थ मोंALLY चाहिए साउथ इस्त की और न छुमाली जाती हैं अब हम बात करते हैं आपकी डाइनिंग टेबल की तो नौर्थ वेस्ट में डाइनिंग टेबल सबसे बेस्ट माने जाती है आप रखने को तो नौर्थ इस्ट में भी रख सकते हैं साउथ में भी रख सकते हैं चिल्डन का जो बेड रूम है वह इस्ट में होना चायी है ऐस उन की जाता अच्छी होती है सिस्टा कर आप्स foundation खी एस्ट में लगा को सकते हैं mail फरके पारकिंग कि अप्मद आपकी नॉर्थSt और नॉर्थ इश्ट में अच्छी मानी जाती है आपके हेवी आइटम्स हमने पहले बताया साउथ, वेस्ट और साउथ वेस्ट में रखे होने चाहिए, आपका मसीन एरिया आपका साउथ इस्ट में होना चाहिए, आपका क्रिटिविटी एरिया आपके नौर्थ वेस्ट में होना चाहिए, इसके अलावा आपका लाइट वेट इस्ट, न North West और SSW में आपका bathroom होना चाहिए। Toilet, toilet क्या हो गया आपका? Rahu, SSW, W&W, W, S, or Northwest यह आपका toilet होना चाहिए इन दिशाओं में। ज्यान रखें, southwest में toilet होने से तलाग करा देता है। आपके संबंध खराब हो सकते हैं, तो southwest में toilet नहीं होना चाहिए। वास्तु सास तो यहां तक भी कहता है, आपका ट्वलेट और बातरूम मिक्स नहीं होने चाहिए, चेएक आपका ट्वलेट राहु है और आपका बातरूम चंदरमा है, यैनि राहु और चंदरमा मिल करके क्या कहानी बनाएंगे आप समझ सकते हैं, और इटेल, मैं पहली बात करूंगा जब एस्ट्रोजी और वास्तु के बारें बात करूंगा एकटा ये ध्यान रखना है कि राहू और चंद्रमा एक साथ नहीं होने चाहिए भूसिस करें अगर आप अभी मकान बना रहें तो राहू और चंद्रमा को अलग लग रखें फिर भी अगर आपने ले लिया तो आप या तो राहू का इलाज करें या चा दौना का इलाज करें दोनों में से एक एनरजी को जरूर बिलेंस करें इसके अलावा जो आपकी स्टेर्स हैं वो बोद्ध होती है तो उनको क्लॉकवाइस होना बहुत-बहुत जरूरी है उनका बिलकुल ध्यान रखें अब आ होने चाहीए आपके जो कारे करने की डेवले आपका और उसटओर है और आपका जो प्रान्ष है लेकिन वो ईसके अंदर होना चाहिए आपका मीटिंग रूम नौड्व настро यह जितनी वी जानकारी आपको बता रहा उंशना बहुत-बहुत इंपोटन जानकारी है जानकारियों से आपको बहुत सारी चीज़ें समझने में मदद मिलेगी, क्यों? क्योंकि ऐसी चीज़ें जब आप करते हैं, जैसे हम यह कहते हैं, हमारा family pick है, तो family pick कहा होना चाहिए? तो आपको अगर कुछ चीज एचीज आपको कुछ चीज वैसी वैसा बनना है तो उनके फोटोग्राप्स उनकी इमेज़िस आपको इस्ट में लगाने से आपका एचीवेंट का जो एनरजी वो बढ़ जाता है आपका गेन एरिया बढ़ जाता है तो गेन की एनरजी को बढ़ाने के लिए इस्ट में आपको लाइक हाली सिद्धान इस्तिमाल करना चाहिए इसके अलावा आपकी वॉल-कलॉउग इस सब कहा होने चाहिए या नौर्थ में होने चाहिए और बहुत सारी चीज है जो आपसे डिसकस की चाह सकती है जैसे आपका मैंने बताया कि अगर मालीज़ आपके ऑफिस है तो आफिस में साउथ वेस्ट में एक मैनेजर को बैटना, साउथ वेस्ट में बैट करके नौर्थ य इस्ट में उसका फेस होना चीए, अगर उस कंपनी का CEO है, तो CEO कहां बैटना चीए, साउथ में बैटना में होना चीए, जा हम फ्रिज की बात कर रहे ते की फ्रिज जो है, फायर भी है, अईर भी है, वाटर है, तो उसका चाही दिशा कौन सी है, साउथ इस्ट और नॉर्थ वेस्ट, आप नोट भी कर सकते हैं साथ की साथ, साउथ ओर नॉर्थ वेस्ट, इसके लाबा वासिम पानी के लिए तो नौर्थीस्ट ध्यान रखना वो नौर्थीस्ट में बहुत ज्यादा फैदेमन्द होती है जब हम उस बोरिंग को कराते हैं इसे करके आप इन चीजों को समझ सकते हैं इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो आपका लाइथ वेट है, हैवी वेट है, इन सब चीजों का क्यो ध्यान रखना जलूरी है, क्योंकि उससे क्या हो gehen आपकी जो जिसा है, उस तिसा की एनर्जी कम या ज्यादा हो सकती है अगर कम हुई तो भी problem है ज्यादा हुई तब भी problem है तो इसी तरह से जब हम plotting का area देखते हैं तो कुछ area आपका cut हुआ होता है कुछ area बढ़ा होता है इस सारी बाते मैं में mix इस ले कर रहा हूँ हां तो हम बात कर रहें हमारी फैमिली पिक कहां लगनी चाहिए oudhouse डिनी चाहिए इसके अलावा कि हमें अगर जाना नियोत हैं स्य दिशार एग आपोण सी क्राएं या यहां सक्वाइग जला किरता है ठोल पलते चेहスंब करती है तो कहा जलना रखना तो नॉर्फ इस्ट जलाना है जैसे कपूर की टिकी रखी और उसको हमने जला दिया तो वो हमें जलाना है आपकी साउथ इस्ट में तो इतना फर्क पड़ जाएगा आपकी एनरजी का कर सकते हैं तो ये जो चीज़ें आपको बहुत ही ध्यान देने वाली बात हैं ठीक है अब हम बात करते हैं कि आपका जो वासुदेव है उनका आपको कैसे ध्यान रखना है कि उनका सिर किदर होना चीए उनके पैर किदर होते हैं और सिर किदर होता है उसके एकॉर्डिंग भी आप चीजें कर सकते हैं तो मैं बता दू कि वासुदेव के जो सिर होता है उनका सिर होता है नौर्थ इस्ट के ले कहा गया कि Northern UA India में देविश्थल होता है नोथिस्त मुंकर सिर involvement की वज़े से और नौथ इसको हमें डेवतावों का इस्थान मानने की वहरे से वहाँ पर जो भी अब बारे में पहले बात कर लेदें, भ्रहमिस्तान सुर्ष का इस्थान है और वो आपका उसका रतन है मारिक, उत्तर, उत्तर दिशा चंद्रमा की और चंद्रमा का रतन है मोती, दक्षण दिशा मंगल एंड मुगा, इसी तरह से पूर्व, पूर्व के बारे में हम बात करें तो बुद्ध और बुद्ध का जो रतन है वो पन्ना पश्चिम के बारे में बात करें तो सनी, सनी का रतन है नीलम नौर्थिस्ट की बात करें तो गनपती, उकराज और साउथ वेस्ट के बारे में बात करें तो राहू, राहू का रतन है गौमीद, नौर्थ वेस्ट की बात करें तो केतू, केतू जो है मिक्स रतन आते हैं, साउथ इस्ट गुरू और गुरू में फुकराज, अब हम बात करते हैं कि अलग-लग दिसाओं के जो उनकी धातू ह वो कौन-कौन सी हैं, तो हम उत्तर की बात करते हैं, तो वहाँ पर जब मोती की बात करेंगे, जंद्रमाकी, तो मोती के साथ हम चान्दी का यूज़ करते हैं, दक्षिन में मुंगा तो मुगा की बात करते हैं, तो वहाँ पत्थर की बात करते हैं, पूर्व की दिसा में पन् हम बात करेंगे तो तेन की बात करेंगे और साउथ इस्ट में हम बात करेंगे तो तावा यानि कोपर की बात करेंगे तो दोस्तों यह बात हो गई हमारी धातू की बारे में यह बात हो गई हमारे स्टोन के बारे में यानि की रतनों के बारे में उनके ग्रहों के बारे में और पद्धान देनी की बात है कि उनकी शेप कौन कौन सी होनी चाहिए क्योंकि अगर आपने वह सेप बिगाड़ दी या सेप गड़वड हो गई तो सेप गड़वड होने से भी क्या होगा आपका दोस वहाँ पर आ जाएगा तो अब हम बात करेंगे नौर्थ वेस्ट नौर्थ की बात करते हैं और इसके अलावा साउथ वेस्ट में जा हम बात करते हैं तो स्क्वेर की यानि की चौकोर की बात करते हैं तो गोल यानि लोहा सेमी सरकल यानि ऐलमुनियम ट्रैंगल यानि कौपर चौकोर यानि स्क्वेर यानि की ब्रास और रेक्टेंगल यानि की स्टील इस्ट में रेक्टेंगल इस्तिमालिकर ल में हम अर्ट का इसतिमालिकर सकते हैं तो दोस्तों आपको यह जानकारी जो हम शेर करते हैं इसमें बस एक चीज जहां रखना है कि वास्तु एक एरिया से दूसरे एरिया के साथ connected है तो जो जानकारी मैंने आपको दी वो आपकी basic जानकारियां है इन जानकारियों के साथ आपको deep knowledge का होना बहुत जरूरी है एसा नहीं है कि आपको जानकारी हो गई और आपने implement कर दिया यानि कि आपको फिर भी expert की आवश्यक्ता होगी पर कई बर क्या होता है जैसे माली जी हम घर में फ्रिज रख रहे हैं तो आपको एक मोटा मोटा idea हो गया कि मुझे इस दिसाम में रखना है अपको यह पता लग यग या कि वास्टाइथ मुझे इस एरिया में रखना है इस तरह से आपको एक मोटा मोटा idea हो गया तो आप अपने घर में मैंनेज कर सकते हैं, लेकिन यदि आपको एनरजी बेलेंस करनी है, आपके घर में परेशानिया चल रही है, आपके घर में ग्रहे कलेस वगरा चल रहा है, आपके घर में पैसों की दिक्कत है, आपके घर में और भी बहुत सारी दिक्कत हैं, बच्चों का केरियर है, आपकी ज इस्पर्ट एडवाईज ना लेते हुए अपने आप उसका टीटमेंट करने की कोशिस की तो आप एक जगे तो ठीक कर सकते हैं पर हो सकता है कि आपका दूसरा एरिया भी हो जाए जैसे मैंने कहा कि नौर्थ इस्ट में आपकी किछिन चली गई और उसको साउथ इस्ट में आ की एडवांस नौलिज नहीं है तो आप कोशिस कीजेगा कि आप एक्सपर्ट एडवाईज जरूर लें क्यों क्यों क्योंकि एक्सपर्ट एडवाईज लेने से क्या होगा आपका नौर्थ इस्ट भी ठीक हो जाएगा आपका साउथ इस्ट भी ठीक हो जाएगा अब आपन बिजनिस में बहुत बहुत ज़्यादा दिक्ते आती हैं तो जब आप एक्सपर्ट एडवाइस लेते हैं तो भी चीजें सामाने हो जाती हैं और आप इनका टीटमेंट कर पाते हैं अच्छे से आपको इस तरह की जानकारिएं और भी बहुत सारी हैं जैसी मैंने आपको और आ स्कैनल के बारे में बताया है तो और डिटेल्ड वीड़ेो लेकर आने मचे चीजें होँगी लेकिन वह चीज्जें जब देख पाएंगे वो वीडियो जब देख पाएंगे जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और उसको बैल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वो आप वो समय समय पर अब मैं बताता हूं कि हमारे पास वास्तु से रिलेटेड जो इंस्ट्रुमेंट्स होते हैं उ सब्सक्राइब देख जाएगे उस एर्या से वह एकजेस्टी नहीं करेंगे थूग तो दोस्तो बहुत ऐसी जीजें हैं जैसे बैलेंसर है से रान्रस भार बना ओंप्ना स इसका में प्रैमेड़ यूज置 कर रहा है इसके यह बहुत आयन प्रैमेड सा आम जाय रावा स्वास्त आइ're आइटम है कि रत्मनमंजूसा को कैसे एकडम से एक्डम से एक्टिवीट कर देते हैं और जयजयकार हो जाती है तो ऐसी बहुत सारी चीजे आपको समझ में आएंगी जब आप हमारे संपर्क में आएंगे कि वास्तु को बिना तोड़े-फोडे हम कैसे इंप्लिमेंट करते हैं आपको एक इंच तोड़ने की जुरूत नहीं है आपका सारा वास्तु एग्दम से सैटल होता चला जाएगा चाहे वो आपका घर का वास्तु है चाहे वो आफिस का है चाहे वो फैक्टरी का है चाहे वो आपकी किसी कंपनी का है चाहे आपकी का है चाहे आपकी प्लॉट का है कहीं का भी वास्तू हो आप हर जगे का वास्तू मेंटेन कर पाएंगे इसके अलावा आपके घर में कुछ ऐसी एनर्जीज है जिनका जो बहुत ज़्यादा डिस्टरबेंसिंग आपके लिए हो गई है तो उन एनर्जीज को भी रेक्टिफा की वज़े से इसके अलावा आप जोतिस में जो समस्याओं का समधन नहीं कर पाएं वह कैसे इस और इसके मदद से उन चीजों को रेक्टिफाई कर पाएंगे या फोटो द्वारा हम व्यक्ति के चीजों को जान पाते हैं कि व्यक्ति के साथ कौन कौन सी समस्या है आ रही है इसके अलावा आपके अंदर जो बिना कुंडली के अगर आप पसकुंडली नहीं है तो या कोई बर्थ डिटेल नहीं है तो कैसे हम कुंडली का मिलान कर सकें डिएने के अनुसार आपको कौन सा रत्म सूट करेगा कौन सा नहीं करेगा एक जियोपैथिक स्ट्रेस लाइन के बारे में और बताता चलता हूं आपको चलते चलते के जियोपैथिक स्ट्रेस लाइन जैसे मालो आपने वास्तु चेक कराया और वास्तु चेक कराने के वाद उसके आपने treatment करा दी और जियोपैथिक check नहीं कराया तो ऐसे समझ लिजिए कि जियोपैथिक stress हमारे जीवन में कम से कम 80% समस्यां पैदा करती है तो अगर आपने वास्तु ठीक करा लिया और जियोपैथिक ठीक नहीं कराया तो आपके वास्तु ठीक कराने का भी कोई फायद नहीं होगा क्यों क्यों कि जियोपैथिक stress लाइन का अर्थ है कि प्रत्वी से लगातार लगातार एनर्जी का निकलते रहना और एक ऐसी एनर्जी जो आपके जीवन को आपके जीवन के अलग-लग महत्तून हिस्सों को डिस्टरब करती है और अलग-लग भेंकर बीमारियों आपको अपकी लेकर के आती है आपके परिवार के बीस में तो आपको वास्तु तो रेक्टिफाइ करना ही है वास्तु का तो ट्रीटमेंट कराना है लेकिन साथ में जियोपैथिक stress लाइन का भी treatment कराना है तो दोस्तो और है स्कैनल की मदद से इतने सारे काम हम कर पाते हैं और मुझे पूरी उमीद है कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा तो आप इसको जरूर कमेंट करें और हमें एडवाइस करें कि और किस तरह के वीडियो आपको चाहिए मैंने आपको पहले ही स्टार्टिंग में बता दिया था कि हम 50 से उपर मॉडलिटी पे काम कर रहे हैं उन में से कौन सी मॉडलिटी पे आपको वीडियो सबसे ज़्यदा पसंद है आप हमें बता सकते हैं वह नेक्स्ट वीडियो के रूप में हम कोसेज करेंगे उसको लाने की अधरवाइस आप जब इसको वैल एकन को प्रेस कर देंगे तो फिर आपके पस वैसे भ पूरे रहे और आपने इतना प्यार और इतना सम्मान दिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद हरे किश्णा